सब्सक्राइब कीजिए daily trending news channel को और बेल के बटन को दबाइए और आने वाले इंटरेस्टिंग न्यूज़ के मजे पाइए। चीन ने विवादित दक्षिण चीन सागर में विस्तार को लेकर बड़ी चिंताओं के बीच बुधवार को अपना दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर विमानवाहक पोत को समुद्र में उतार दिया, जो यूक्रेन से खरीदे गए मौजूदा पोत के साथ शामिल होगा। इससे चीन की सैन्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी। चीन की सरकारी समाचार एजेंसी शिन्हुआ के मुताबिक चीन शिपबिल्डिंग इंडस्ट्री कॉरपोरेशन सी एस आई सी के पूर्वोत्तर डालियान शिपयार्ड में प्रक्षेपण समारोह के दौरान पचास हजार टन के इस नए विमानवाहक पोत को समुद्र में उतारा गया। चीनी सुरक्षा मंत्रालय ने कहा कि यह चीन का दूसरा विमानवाहक पोत है, जिसका अभी नाम नहीं रखा गया है। जहाज को लियाओनिंग डालियान शिपयार्ड से पास के तट पर लाया गया था। विमानवाहक पोत कथित तौर पर लियाओनिंग से ज्यादा उन्नत होगा, जो पच्चीस साल पहले निर्मित किया गया यूक्रेन से खरीदा नवीनीकृत सोवियत जहाज है। Daily trending news की रिपोर्ट। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज़ के लिए।